गौरव भाटिया जी, मुझे एक दो तीन को कितनी भी वजह आप बता दें कि आखिर क्यों आप इतने कॉन्फिडेंट हैं कि जो आज तक हिमाचल के चुनावी इतिहास में नहीं हुआ वो इस बार होगा और सरकार रिपीट होगी।
सौरभ जी देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको सकारात्मक बात करते हुए बताता हूं। हिमाचल की जनता के मन का भाव यह है, 55 साल ये लोग केंद्र में सत्ता में रहे, एम्स क्यों नहीं आ पाया? क्यों ऐसा है कि 5 साल में शिलान्यास और लोकार्पण हो जाता है और एम्स आ जाता है, 6 नए मेडिकल कॉलेज आ जाते हैं, पीजीआई का सैटेलाइट सेंटर आ जाता है। कोविड के समय में जिस तरह से वहां पे टीके लगे, नंबर 1 स्टेट था, सबसे पहले डबल वैक्सीनेशन पूरी हुई है। और इसके दूसरी तरफ क्या है, सोनिया गांधी जी 24 साल अध्यक्षा रही Congress पार्टी की। आपको मालूम है हिमाचल में चुनाव है, सोनिया गांधी जी छुट्टियां मना रही हैं वहीं हिमाचल में, लेकिन जनता से नहीं मिल रही। दूसरी बात, इन्होंने ओल्ड पेंशन स्कीम की करी। आपको मालूम है जब ये नई पेंशन स्कीम लागू होनी थी तो प्रदेश की सरकारों को स्वीकृति देनी थी। किसकी सरकार थी? Congress पार्टी की सरकार थी जिसने ओल्ड पेंशन स्कीम खत्म करी। तीसरी बात, इनके दो वर्किंग प्रेसिडेंट, दो वर्किंग प्रेसिडेंट छोड़ के चले गए Congress को। क्यों चले गए? क्योंकि वहां पे कोई नेता नहीं, नीति नहीं और ना जनता की सेवा करना इनका भाव है। चौथी बात, इन्होंने कहा गारंटी। अरे Congress पार्टी की एक गारंटी है कि भ्रष्टाचार जरूर होगा, वरना याद करिए राजस्थान में आपने गारंटी दी थी वृद्ध किसानों की पेंशन मिलेगी, मिली, उनका कर्जा माफ होगा, मिला। मध्य प्रदेश में गंगा जल हाथ में लेके कसम खाई थी 15 दिन के अंदर कर्जा माफ होगा, आपने तो नहीं किया, भाजपा की सरकार ने कर दिया।
जी।
और इसीलिए मैं एक बात बड़ी स्पष्टता से कह दूं कि जब ईमानदारी की बात आएगी, जब कोई भी योजना जमीन पर उतारने की बात आती है, डबल इंजन की सरकार, मजबूत नेतृत्व, नियत साफ है, पारदर्शिता है, तो जनता का झुकाव जो है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ होगा।
ठीक है, ठीक है गौरव जी, मेरे पास समय इतना ही था। गौरव भाटिया जी, अरुणिमा आचार्य जी, बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमने हिमाचल प्रदेश की सर्वे के बारे में बात की, सर्वे के नतीजे आपको दिखाए, तो इसकी बड़ी खबरें आपको फिर बता देते हैं। india tv मेट्राइज के सर्वे के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में पोलिंग से पहले इस वक्त जनता का मन जो हमने पढ़ा उसके मुताबिक एक ट्रेंड को तोड़ते हुए, परंपरा को तोड़ते हुए एक बार फिर BJP सरकार बना सकती है। यानी जयराम ठाकुर की सरकार से इस वक्त वहां की जनता जो है वो नाराज नहीं है और BJP की सरकार एक बार फिर बन सकती है। और सीटों की अगर बात करें तो BJP को 41 सीटें मिल सकती हैं, Congress को 25, Aam Aadmi Party को एक भी सीट नहीं और अन्य को 2 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं हमारे इस Opinion Poll में। तो हिमाचल प्रदेश में एक बार फिर BJP की सरकार बनने के आसार दिखाई दे रहे हैं। अभी 12 तारीख को वहां पर इलेक्शन होना है, एक ही फेज में इलेक्शन होगा और 8 दिसंबर को नतीजे आएंगे और उससे आ, पहले पोलिंग से ज़्यादा वक्त पहले तक नहीं, आप कह सकते हैं दो हफ्ता पहले हमारा ये सर्वे जो है उससे भी कम वक्त पहले हमारा सर्वे चल रहा था और जनता की जो हमने नब्ज देखी उसके मुताबिक एक बार फिर BJP सरकार बना सकती है हिमाचल प्रदेश में, जो आज तक नहीं हुआ है। यानी किसी भी पार्टी की सरकार दोबारा लौटी नहीं है, हर बार परिवर्तन किया है हिमाचल प्रदेश ने। लेकिन इस बार चाहे वीरभद्र सिंह का ना होना हो या नरेंद्र मोदी फैक्टर हो, सारी वजहें जोड़कर इस वक्त प्लस के खाते के तौर पर BJP के साथ जुड़ रही हैं और माइनस में Congress पार्टी के साथ जाती हुई दिखाई दे रही हैं।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।